Everyone, good afternoon and welcome back to my channel. तो जी ये जो वीडियो है ये है मंगलवार का ही है, दोपहर से शुरू हो रहा है। तो मैं जो है लंच की तैयारी करने लगी हूँ। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले मैं चढ़ाऊँगी दाल। तो आज जो है मैं अपनी फेवरेट दाल बनाने वाली हूँ, जो साबुत उड़द की दाल होती है ना, जिसको काली वाली दाल बोलते हैं, तो वो वाली दाल मैं बनाऊँगी। मोस्टली दाल मखनी में ये वाली दाल यूज़ होती है, लेकिन जो दाल मखनी बनाने का तरीका होता है वो अलग होता है और जिस तरीके से मैं ये दाल बनाऊँगी उसका टेस्ट बिल्कुल डिफरेंट होता है। और यहाँ पर जो है ना मैंने दाल बॉईल करने के लिए चढ़ा दी है। दाल को अच्छे से दो तीन बार वॉश किया है, उसके बाद जो है उसमें नमक डाल के और उसको बॉईल होने के लिए चढ़ा दिया है। तो अभी थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि दाल भीगी हुई नहीं थी, बट ये है कि अगर ना भी भिगाओ तो भी दाल अच्छे से बॉईल हो जाती है। तो जब तक जो है दाल बॉईल हो रही है तब तक ये बर्तन वगैरह अरेंज कर लेते हैं यहाँ पर। और ये बर्तनों को मैं साफ़ करके जो है इनको इनकी जगह पे अरेंज कर दूँगी। तो हम लेडीज़ के साथ क्या होता है कि हमारा जो रूटीन होता है वो ऑलमोस्ट हर डे का सेम ही रहता है। वही सुबह उठना है, बच्चों के लिए नाश्ता बनाना है, उनको स्कूल भेजना है, उसके बाद घर की क्लीनिंग, अपना ये सारा काम होता है। बहुत बार ऐसा होता है कि हमें आलस आता है इन चीज़ों को लेके, बोरियत भरा दिन हमें लगता है कि यार ये पूरा दिन जो है आज फिर से बोरियत भरा निकलने वाला है। तो कैसे हम अपने कामों के लिए जो है मोटिवेट हो सके, कैसे हम इन्हीं घर के boring कामों को एंजॉय करके करेंगे, एक दो टिप्स आप लोगों के साथ आज मैं शेयर करना चाहती हूँ। तो मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ बता रही हूँ। देखिए, माइंड में सेट है कि हमें जो है सुबह उठ के ये काम करना है। तो इसके लिए मैं क्या करती हूँ कि जब मैं सुबह उठती हूँ ना तो मैं खुद से चैलेंज करती हूँ खुद को कि चलिए आज मैं देखती हूँ कि आज मैं कितनी देर में अपने घर के सारे काम जो है वो निपटा पाती हूँ, सारे काम कंप्लीट कर मतलब कर पाती हूँ। और इसके लिए मैं क्या करती हूँ कि सुबह ही ना मैं सोच लेती हूँ कि इतनी देर मुझे जो है मैं अपना जो है चाय में लगाऊँगी, मतलब मैं चाय पीऊँगी, फिर इतने से इतने बजे तक मैं अपने घर के ये काम करूँगी। तो इस तरीके से ना मैं खुद को एनर्जेटिक फ़ील कराती रहती हूँ और साथ ही साथ इसी तरीके से जो है मैं मोटिवेट भी रहती हूँ। तो जैसे कि सुबह उठ के मुझे पता है कि मुझे सबसे पहले उठना है, बच्चों के लिए नाश्ते की तैयारी करनी है, तो जैसे ही मेरा अलार्म बजता है ना मैं उसी समय उठ जाती हूँ। मैं बिल्कुल भी आलस नहीं करती हूँ कि नहीं चलो पाँच मिनट और, पाँच मिनट और। पहले मैं करती थी लेकिन अब मैं बिल्कुल भी नहीं करती हूँ। जैसे ही अलार्म बजता है मैं एकदम से उठ जाती हूँ और उसके बाद जो है मेरे रूटीन जो शुरू होते हैं ना तो फिर जो होता है ना उनमें आलस नहीं होता है। तो।
टिप्स एंड ट्रिक्स आपके साथ थोड़ा सा देर में शेयर करती हूँ। सबसे पहले यहाँ पर बता दूँ कि दाल किस तरीके से मैं बना रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर जो है मस्टर्ड ऑयल लिया है, उड़द की दाल हमेशा मस्टर्ड ऑयल में बनाई है, बहुत टेस्टी बनती है। खूब सारा लहसुन और साथ में दो टमाटर और हरी मिर्च मैंने चॉप्ड कर दी है। आपको प्याज डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उड़द की जो दाल होती है ना, उसका एक अपना टेस्ट होता है। हाँ, आप इसमें खूब सारी काली मिर्च और लौंग जो है वो कूट के डाल सकते हैं, उनका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है उड़द की दाल में। तो सारी चीज़ों को मैंने अच्छे से भून लिया है, उसके बाद मैंने ऐड कर दी है उड़द की दाल और अब इसमें पानी ऐड कर देंगे। तो चावल के साथ खाना है तो थोड़ा सा जो है मतलब लिक्विड ही रखेंगे। अगर आपको रोटी के साथ खानी है तो थोड़ी सी गाढ़ी गाढ़ी सी दाल बनाएंगे। तो बस यहाँ पर जो है मैंने दाल जल्दी से जो है फ्राई कर ली है, उसके बाद मैं बनाऊँगी चावल। तो अभी बच्चों के आने में थोड़ा सा टाइम है, तो तब तक जो है मेरे ये सारे काम निपट जाएंगे। तो मैं आपको बता रही थी कि मैं किस तरीके से मोटिवेट रहती हूँ। तो आ, मेरा कुछ यही तरीका है और मैं बिल्कुल भी बीच बीच में आलस नहीं करती हूँ। हाँ, कहीं पर मुझे लगता है कि मुझे रेस्ट करना है, मैं थक गई हूँ, तो मैं पाँच मिनट का जो है अपना रेस्ट ले लेती हूँ। उस पाँच मिनट में मैं या तो फ़ोन देखूँगी या फिर अगर मुझे किसी से बात करनी है तो मैं बात कर लूँगी, लेकिन मेरी टाइमिंग फ़िक्स रहती है कि पाँच मिनट है तो मतलब पाँच ही मिनट का रेस्ट करना है, उससे ज़्यादा नहीं करना है। घर के कामों को करते हुए मेरे माइंड में हमेशा एक ही बात चलती है कि मैं जितनी जल्दी अपने घर के काम निपटाऊंगी उतना ज़्यादा टाइम मुझे अपने लिए मिलेगा, उतना ज़्यादा टाइम मैं रेस्ट कर पाऊँगी। तो इस तरीके से जब आप माइंड में कुछ चीज़ें सेट कर लेते हैं ना, तो आपके काम और भी ज़्यादा ईजी बन जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए मेरे जो दोपहर का लंच है वो बन चुका है, बच्चे भी आ गए हैं दोनों। जल्दी से दोनों के लिए खाना लगा देती हूँ और दोनों को लेके हम चारों ही खाना खाएंगे। अच्छा, ये वाली दाल बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद है। वेदांश बोलता है इसको पहाड़ी दाल। तो ये जब पीतल के बड़े बड़े बर्तनों में बनती है ना, तो उसमें और भी ज़्यादा टेस्ट आता है। जब भी मैं अपने ससुराल मतलब जाती हूँ तो वहाँ पर मेरी कोशिश रहती है सर्दियों में कि चूल्हे पे ये वाली दाल बने, क्योंकि चूल्हे पे जब ये वाली दाल बनती है तो इसका जो टेस्ट होता है ना वो बिल्कुल अलग होता है। तो तो मैंने बच्चों के लिए थोड़ा थोड़ा सा नींबू भी डाल दिया है उनके खाने में, क्योंकि वो ना अचार नहीं खाते हैं। मतलब वंशिका तो नहीं खाती है, वेदांश को थोड़ा थोड़ा सा सही लगता है, बट अभी मैं उन्हें अचार नहीं दे रही हूँ क्योंकि दोनों को खांसी हो रही है, तो थोड़ा थोड़ा नींबू डाल दिया है। ये है शाम का टाइम। तो यहाँ पर ना मैं सब्ज़ी कट कर रही हूँ। तो मैंने ना पहले सेम फली जो है वो भी निकाली थी, क्योंकि वो थोड़ी सी ही थी और थोड़ी सी जो बीन्स होती है ना वो भी निकाली थी। तो मैंने सोचा चलिए मैं बैठी हूँ तो दोनों ही सब्जियों को कट कर देती हूँ। तो ना ये टाइम सेविंग होता है। जैसे ये दोनों सब्ज़ी इसलिए कट करी हूँ, एक सब्ज़ी तो मैं अभी बना लूँगी और एक सब्ज़ी मैं बनाऊँगी या तो मॉर्निंग में या फिर देखूँगी नाइट में भी बना सकती हूँ, मतलब नेक्स्ट डे नाइट में। तो कटी हुई सब्ज़ी रहती है ना तो थोड़ा सा ईजी रहता है।
अंधन को आँख देत कोढ़िन को काया बांझन को पुत्र देत निर्धन को माया। मंगलहारी नभो दशरथ अजिर बिहारी जय जय राम जय सिया राम जय प्रभु राम करो कल्याण ओम श्री रामचंद्र की जय।
मैम ने बोला था सिग्नेचर बहुत गंदी राइटिंग है। वेरी बैड
दबा के लिखो थोड़ा।
क्यों?
चलता नहीं है।
वंशिका ने जो है शाम की पूजा कर ली है। उसके बाद जो है दोनों बच्चे मेरे साथ आके बैठ जाते हैं, जैसे कि आपको पता ही है इवनिंग टाइम में तो इस टाइम पे दोनों का होमवर्क जो है वो कंप्लीट होता है और मेरा जो है इस टाइम पे किचन का काम रहता है। तो बस यहाँ पर दोनों बच्चे जो है अपना होमवर्क कर रहे हैं और मैंने भी सब्ज़ी कट कर ही ली है। तो फ़िलहाल मैं बनाने वाली हूँ सेम फली, क्योंकि वो थोड़ी सी ही है और मुझे सब्ज़ी बहुत कम ही बनानी है, दोपहर की दाल बची हुई है और बच्चे तो बोल रहे थे कि हमें उसी दाल के साथ रोटी खानी है, हम सब्ज़ी नहीं खाएँगे। बच्चों को ये सेम बीन्स थोड़े कम ही पसंद आते हैं। तो बस ये था कि दो बंदों के लिए इतनी सब्ज़ी इनफ होती है। तो मैंने यहाँ पर जो है ना मस्टर्ड ऑयल डाला है, उसमें लहसुन का तड़का लगाया है सेम फली में और बस इसको जल्दी से फ्राई कर दिया है। कोई भी टमाटर और प्याज का मैं इसमें यूज़ नहीं करूँगी, सिंपल सी जो है सब्ज़ी बनाऊँगी। सूखी सी सब्ज़ी बनती है, करारी करारी सी बहुत बढ़िया बनती है। तो यहाँ पर देखिए सारे मसाले मैंने इसमें मिक्स कर दिए। अब बिल्कुल इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे बनाएँगे। तब तक जो है मैं यहाँ पर आटा भी तैयार कर लेती हूँ और साथ ही साथ इस समय मेरी विदांश और वंशिका के साथ ना थोड़ी बहुत मस्ती भी चल रही थी, बातें चल रही थी। तो ये जो टाइम होता है ना वो मुझे अपने ट्यूशन की बातें बताते हैं, उनके स्कूल में क्या क्या हुआ, तो इस तरीके से मुझसे शेयर करते हैं। तो बच्चों के साथ ना बातें शेयर करनी चाहिए। मतलब यहाँ पर मैं उनको ये फ़ील कराती हूँ कि चलो तुम मुझे सारी बातें बताओ क्या क्या हुआ है। तो जैसे एज अ फ्रेंड ना, तो इससे बच्चों का क्या होता है ना कि बच्चे कुछ भी छुपाते नहीं हैं। तो मेरे दोनों बच्चों की यही आदत है कि जो भी कुछ स्कूल में मतलब वो उनके साथ हुआ है, जो भी बातें हुई हैं, वो सारी चीज़ें मेरे साथ आके शेयर करते हैं। वो इवनिंग टाइम होता है। तो यहाँ पर जो है अब मैं जल्दी से रोटी भी बनाने लगी हूँ क्योंकि बच्चों को भी बहुत तेज़ भूख लग गई थी और फिर क्या होता है उनका सोने का टाइम हो जाता है नौ बजे तक वो जो है सो मतलब उनको ये लगता है कि उन्हें नींद आनी शुरू हो गई है तो नौ साढ़े नौ तक वो सो ही जाते हैं। तो यहाँ पर मैं गर्मा गर्म बना रही हूँ रोटियाँ, सब्ज़ी भी जो है बन चुकी है, बस बच्चों को जो है फटाफट से खाना दे दूँगी। तो जैसे दोपहर के चावल बचे होते हैं ना तो उनको चावल भी मैं दे देती हूँ। अच्छा ये होता है कि जैसे दोपहर का खाना बचा होता है तो हम लोग मिलजुल के खा लेते हैं क्योंकि खाना वेस्ट नहीं होना चाहिए। तो दोपहर का खाना मतलब रात तक हमारा पूरा फिनिश हो जाता है। तो यहाँ पर बच्चों को मैंने थोड़े थोड़े से दाल, थोड़े से चावल और साथ ही साथ मैंने रोटियाँ दे दी हैं और थोड़ी सी रोटी मुझे अभी और बनानी है। और बस यहाँ पर देखिए दोनों बच्चे खाना एंजॉय कर रहे हैं। दाल में मैंने उनके लिए देसी घी डाल दिया था ताकि टेस्ट बढ़ जाए।
तो जी रात के बज गए हैं ठीक नौ और मैं बस अभी अपने किचन को क्लीन कर रही थी। किचन क्लीन हो चुका है, डिनर सबका हो चुका है। अच्छा साफ़ सुथरी किचन कितनी अच्छी लगती है, कितनी प्यारी। ऐसा लगता है बस ये ऐसे ही रहे, इसमें खाना ना बनाना पड़े। लेकिन ये सिर्फ़ रात भर के लिए सुबह फिर से आके यहाँ पर खाना बनाना पड़ेगा। बट ये होता है कि जब किचन थोड़ी साफ़ रहती है ना तो काम करने का भी मन करता है। तो बस यहाँ पर मेरा काम हो चुका है। अभी मैं जाऊँगी सोने के लिए, लेकिन सोने से पहले जो है एक बार सब चेक कर लेते हैं, लॉक वगैरह दरवाज़ों के। तो देखिए बैल्कनी खुली हुई है। और अब जैसे जैसे सर्दियाँ आती है ना तो मेरे काम जो है ना वो जल्दी जल्दी निपटने शुरू हो जाते हैं। मतलब नाइट में मेरा ये रहता है कि मैं फटाफट से अपने किचन वाले काम कर लूँ और उसके बाद आराम से जो है ना हम लोग रजाई में चले जाएँ और टीवी देखें, चाहे उसके बाद सोने में कितना भी टाइम हो जाए, बट ये है कि यहाँ से फ्री हो जाए। और ये देखिए हालत, ये तब हालत है जब मैं दो बार ठीक कर चुकी हूँ। मतलब सुबह तो जो किया था वो तो मैं काउंट ही नहीं करती, अभी दो बार मैं ठीक कर चुकी हूँ, उसके बाद भी ये हालत है। बट अभी मैं कुछ नहीं करने वाली हूँ क्योंकि सुबह ही करूँगी अब मैं। अब मुझे बहुत तेज़ नींद आ रही है और अभी बस रूम पे जाके देखते हैं वंशिका सोई है कि नहीं सोई है। और ये देखो इसे, इसको सोना नहीं है, है ना? नींद नहीं आ रही है?
हाँ।
हाँ मतलब कब का खाना खिला दिया था दोनों बच्चों को कि जाके सो जाओ, लेकिन ना जब तक जो है डांट नहीं पड़ेगी ना तब तक सोएँगे नहीं दोनों।
मुँह का भी तो मेरा टेस्ट खराब हो गया।
दवाई खाई है वंशिका को, थोड़ा सा खांसी हो गई थी जिससे इसके मुंह का टेस्ट हो गया है ख़राब। और वेदांश जो है ना वो अपने पापा के साथ चला गया है सोने। तो आज मैं यहीं पर सोने वाली हूँ क्योंकि कल भी वंशिका के पापा ने बहुत लेट नाइट मूवी देखी थी। जब मूवी की आवाज़ आती है ना तो फिर सोना जो है ना वो मुश्किल हो जाता है, क्योंकि उन्हें तो कल ऑफिस जाना नहीं है, लेकिन मुझे तो बच्चों के लिए सुबह जल्दी उठना ही पड़ता है। तो चलिए हम लोग अब सोने की करेंगे तैयारी। और वंशिका ने मिल्क बास्केट से जो है दूध भी ऑर्डर करा दिया है। <laughs> बड़ी खुश रहती है ये सब करने के लिए। चलो साइड हो जाओ थोड़ा सा। ये फिलहाल हम दोनों मम्मी और बेटी करते हैं सोने की तैयारी और अब मैं आपसे मिलती हूँ सीधे सुबह। तब तक ले bye bye, good night, good night.
Bye, good night.
तो ये है नेक्स्ट डे मॉर्निंग, मतलब कि बुधवार की मॉर्निंग है और यहाँ पर मैं वेदांश को तैयार कर रही हूँ। तो हुआ ये कि जैसे सुबह मैं इसको उठा रही थी ना तो ये रो रहा था, तो बोलता है कि आज बुधवार है, मैं आज स्कूल जाऊंगा, थर्सडे को आप मेरी छुट्टी कराओगे। तो बस यहाँ पर मैं इसको यही बोल रही थी कि एक दिन फिर खाना नहीं खाएगा तो चलेगा। तो इसको ये रहता है कि रोज़ रोज़ स्कूल भेजते हो तो एक दिन छुट्टी करा दो, तो बच्चों का होता ही है सुबह ना जब तक बस उठे नहीं है, जब तक नहाए नहीं है, तब तक थोड़ा सा मूड उनका ख़राब रहता है। तो यहाँ पर जो है वेदांश का मूड ठीक करने की मैं कोशिश कर रही थी। वंशिका अपना जो है नाश्ता कर रही है। तो आज जो है मैंने इनके टिफ़िन के लिए तो गोभी के पराठे बनाए हैं। अपने नाश्ते में बच्चे लेंगे चाय और रस्क। तो सुबह सुबह मैं इनको चाय इसलिए भी दे देती हूँ क्योंकि दोनों बच्चे नहाते हैं सुबह सुबह, तो थोड़ा सा ठंड लग जाती है, तो अदरक वाली चाय पी लेते हैं ना तो थोड़ा सा दोनों के लिए ठीक रहता है।
आप लोगों के कमेंट्स आते हैं कि दी बच्चों को मतलब नाइट में नहला दिया करो। तो मुझे ये लगता है पर्सनली कि जैसे बच्चे जब सुबह नहा के जाते हैं ना तो वो पूरा दिन फ्रेश रहते हैं, उन्हें आलस नहीं आता है स्कूल में, ये मैं उन्हें नहला के भेजती हूँ।
हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। तो जिस सुबह के साढ़े सात बजने वाले हैं, अभी बजे नहीं है, पाँच मिनट रह गए हैं। वेदांश का नाश्ता चल रहा है, बच्चे बिल्कुल रेडी हैं स्कूल जाने के लिए। बस वेदांश ना थोड़ा सा लेट लतीफ़ है, इसको उठाने में ही पहले बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, है ना वेदांश? फिर नहाने में, उसके बाद फिर रेडी होने में भी टाइम लगता है।
रेडी तो आपने करवाया है।
और वंशिका जो है ना थोड़ा सा जल्दी कर लेती है सारी चीज़ें।
क्यों नहाने में तो वो रेड लगाती है?
लेट लगाती है? नहीं, तू ज़्यादा लेट लगाता है। नहीं, वंशिका नहाने में लेट करती है। तो बस यहाँ पर बच्चे हो चुके हैं रेडी, बहुत देर में इनको अभी बस स्टॉप तक छोड़ के आएंगे। देखती हूँ कौन जाता है, मैं जाती हूँ कि वंशिका के पापा जाते हैं, क्योंकि आज ये भी उठ गए हैं, वैसे नॉर्मली उठते नहीं है। तो आज वंशिका ने जो है ना ज़बरदस्ती करके उठा ही दिया पापा को, है ना?
टाई के चक्कर में।
हाँ, कि मेरी टाई लगा दो पापा, तो बस जल्दी से उठ गए हैं।
बाय मम्मा। बाय।
बाय। बच्चे चले गए हैं स्कूल और बस अभी जो है मैं थोड़ी देर रेस्ट करूँगी, पाँच मिनट बैठूँगी, उसके बाद बनाऊँगी अपने लिए गर्मा गर्म चाय और फिर होगी नाश्ते की तैयारी। तो चलिए फ़िलहाल के लिए अपने इस वाले वीडियो का मैं यहीं पर एंड करती हूँ। तो ये था मेरा छोटा सा वीडियो, आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, और वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, तब तक ले bye bye and take care.